Haryana at nine P M news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। 10 जुलाई को लगाई जाएगी लोक अदालत, लाभ उठा सकते हैं उपभोक्ता। खरखौदा न्यायालय में 10 जुलाई को क्षेत्र के लोगों की समस्याओं को निपटाने के उद्देश्य से लोक अदालत लगाई जाएगी। अतिरिक्त सिविल जज रेणु सोलखे ने बताया कि लोक अदालत के माध्यम से लंबित फौजदारी, चेक बाउंस, दीवानी, ट्रैफिक चालान सहित अन्य मामलों का निपटारा किया जाएगा। जिन लोगों को ऐसे मामलों के कारण परेशानी होती है, उन्हें भी लोक अदालत के माध्यम से निपटाकर सुविधा दी जा सकती है। पुलिस प्रशासन द्वारा कावड़ न ले जाने की अपील की गई और उत्तराखंड सरकार द्वारा प्रतिबंध लगाया गया है। यदि कोई व्यक्ति जाता है तो उसे पंद्रह दिन के लिए क़वारन्टीन किया जाएगा। इस संबंध में विस्तृत जानकारी देते हुए पुलिस अधीक्षक श्री जशनदीप सिंह रंधावा ने बताया कि लघु सचिवालय स्थित अंतर्राज्यीय वीडियो कॉन्फ्रेंस में पुलिस प्रशासन के अधिकारियों की मीटिंग हुई, जिसमें उत्तराखंड, यूपी, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब के अधिकारियों ने भाग लिया और कोरोना महामारी को मद्देनजर रखते हुए इस बार कावड़ न ले जाने की अपील की गई। ब्रेकिंग, हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड ने ओपन स्कूल दसवीं का परिणाम किया घोषित। फ्रेश कैटेगरी के बीस हज़ार एक सौ चौवन परीक्षार्थियों का रिजल्ट किया घोषित, जिसमें तेरह हज़ार सात सौ छात्र व छह हज़ार चार सौ चौवन छात्राएं थी शामिल। बोर्ड ने सौ प्रतिशत निकाला परिणाम। चौंतीस हज़ार एक सौ छत्तीस C T P reappear mercy chance के छात्रों का भी परिणाम घोषित, जिसमें बीस हज़ार छह सौ सात छात्र व तेरह हज़ार पाँच सौ उनतीस छात्राएं शामिल। फ्रेश कैटेगरी के छात्रों के तैंतीस प्रतिशत अंक दर्शाकर किया परिणाम घोषित। बारहवीं का रिजल्ट 25 जुलाई से पहले आने की संभावना। Board chairman doctor Jagbir Singh ने दी जानकारी। खिलाड़ी साक्षी मारपीट मामला, पुलिस ने दोबारा कराया साक्षी का मेडिकल। अब मेडिकल रिपोर्ट के आधार पर होगी कार्यवाही। पहलादपुर में दो खिलाड़ियों के बीच कहासुनी के बाद खिलाड़ी साक्षी के साथ हुई मारपीट मामले की जांच में अब नया मोड़ आ गया है। डीएसपी डॉक्टर रविंदर सिंह द्वारा नए सिरे से जांच शुरू करने के एक घंटे के अंदर ही आरोपियों की धरपकड़ शुरू कर दी थी। चार आरोपियों को गिरफ्तार भी किया जा चुका है, जिन्हें न्यायालय द्वारा न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। अब साक्षी का पुलिस की निगरानी में सोनीपत सिविल अस्पताल में मेडिकल कराया जा रहा है। साक्षी के बयानों के मुताबिक डीएसपी द्वारा दोबारा से मेडिकल कराने का फैसला लिया गया, ताकि साक्षी के बयानों के मुताबिक मेडिकल जांच कर आगे की कार्यवाही की जा सके, जिस पर घायल साक्षी के परिजनों ने भी सहमति ली है, जिससे अब साक्षी के परिजनों को डीएसपी की जांच से न्याय मिलने की उम्मीद बंधी है। गौरतलब है कि साक्षी नेशनल स्तर की खिलाड़ी है, जो जम्मू कश्मीर व तेलंगाना स्टेट में प्रतिनिधित्व कर चुकी है। कबड्डी खेल में साक्षी निरंतर आगे बढ़ती जा रही थी। जिस परिवार पर हमले के आरोप लगे हैं, उस परिवार की लड़कियों भी कबड्डी खेलती हैं, लेकिन बताया जाता है कि साक्षी की प्रैक्टिस तुलनात्मक बढ़ोतरी पर थी, जिससे आपसे वैर भाव रखते हुए लड़कियों की आपस में एक दो बार मामूली कहासुनी हो चुकी थी, जिसके चलते साक्षी के साथ मारपीट का मामला सामने आया, जिसमें साक्षी पर हमला करने का आरोप गाँव के ही पांच युवकों पर लगा है, जिसमें से चार को पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है। हालांकि पुलिस की गिरफ्त में आए युवकों का कहना है कि उन्हें फंसाया जा रहा है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। आरोपियों को न्यायालय में पेश किया गया, जहां से न्यायाधीश ने उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया।
थाना प्रभारी विवेक मलिक ने बताया कि आरोपियों को अदालत में पेश किया गया। सभी आरोपियों को न्यायालय द्वारा न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। इस मामले में पांचवें आरोपी को भी जल्द गिरफ्तार किया जाएगा। साक्षी का दोबारा से मेडिकल कराया जा रहा है। चिकित्सकों की जो रिपोर्ट आएगी, उसी के आधार पर आगे की कार्यवाही की जाएगी। साक्षी के बयानों के आधार पर मेडिकल कराना पड़ा।
मैं श्रीकांत। मैं श्रीकांत आज अपनी साक्षी बिटिया को लेकर के कथन अनुसार पुलिस पुलिस इस तरफ है। उन, उनके कहने पर आज रीमेडिकल के लिए सिविल हॉस्पिटल सोनीपत आया।
हाँ, तो बिटिया अंदर मेडिकल चल रहा है अभी।
जी हाँ पिछले डेढ़ घंटे से बिटिया अंदर है मेडिकल टेस्ट के लिए। उसी का वेट चल रहा है।
लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।